जैसा कि आप लोगों को पता है कि राजस्थान में नए मुख्यमंत्री बन चुके हैं और राजस्थान में सात नई योजना की लागू कर दी गई है। ये इसमें कौन कौन सी योजना लागू की गई है? प्रति व्यक्ति 10 किलो राशन बढ़ेंगे और पेंशन अठारह सौ रुपये मिलेंगे और चिरंजीवी योजना को बंद कर दिया गया, लेकिन कौन सी योजना को चालू किया गया? फिर आपको यहाँ पे आठ चीज़ों बिल्कुल फ्री में आपको देखने को मिलेगा कि और यहाँ पे आप 300 यूनिट बिजली माफ़ की जाएगी और पेट्रोल का दाम पंचानवे रुपया किया जाएगा।
आपको देख सकते हैं।
और महिलाओं के लिए खुशखबरी है कि पच्चीस हज़ार रुपया बिल्कुल फ्री में और बीपीएल में नाम जुड़ना शुरू हो चुका है। तो अगर आप भी राजस्थान के निवासी हैं तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जिसमें कि आपको पूरी डिटेल में पूरी जानकारी दी है कि किस तरीक़ा से कौन-कौन सी योजना का लाभ लेना लेना है और किसको किसको लाभ मिल रहा है और कौन-कौन सी योजना को बंद कर दी गई है और कौन-कौन सी योजना को चालू की गई है। तो चलिए एक एक वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं एक एक योजना के बारे में, कौन-कौन सी योजना कब शुरू होने वाला है और कौन-कौन सी योजना में बढ़ोतरी किया गया है। तो सबसे पहले ये आपको बता दें कि अभी नए मुख्यमंत्री जो बने थे, पहले थे गहलोत सरकार और अभी पहले थे भजनलाल गहलोत सरकार और अभी भजनलाल शर्मा बन चुके हैं और उसको भी बधाई दे रहे हैं कि बहुत सारी ऐसी योजना है जो कि गहलोत सरकार ने चलाया था, उसे भजनलाल शर्मा ने उससे भी अच्छा योजना चला रहे हैं, इसलिए यहाँ पे उसको बधाई दे रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं कि राजस्थान मुख्यमंत्री की नई घोषणाएं गहलोत योजना की बड़ी टक्कर देने वाले हैं भजनलाल सरकार के द्वारा, यानी कि जो भी पहले सीएम थे उसके बाद जो बने हैं भजनलाल सरकार के द्वारा उसको टक्कर देने वाला है, यानी कि कौन-कौन सी योजना चालू करने वाला है। तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए सबसे पहली यह बात करते हैं कि एक सौ पचास, एक सौ पचास और 250 फ्री यूनिट योजना, यानी कि यहाँ पे सरकार के द्वारा बताया गया, पहले गहलोत सरकार के द्वारा जो 100 यूनिट जो था उसे था, लेकिन अब उसको डेढ़ सौ से 200 यूनिट माफ़ कर दिया जाएगा। पहला योजना ये चलाया गया। दूसरी योजना की बात करें, अगर आप भी प्रधानमंत्री आवास योजना फॉर्म नहीं भरे हैं और आपके पास रहने के लिए घर, यानी कि आपके पास घर नहीं है रहने के लिए, तो आपके भी सरकार के द्वारा आप ले सकते हैं पक्का का मकान, जिसके लिए आपको 250 यानी कि 2.5 लाख, अढ़ाई लाख रुपया उसका घर बनाने के लिए दिया जाएगा। पीएम आवास योजना 2024 का फॉर्म शुरू हो गया है। इसका पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो all study for you dot com पर आप सर्च कर सकते हैं और देख सकते हैं, और इस पर भी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको पक्के का मकान दिया जाएगा। उसके बाद बात करते हैं अन्ना फूड पैकेज योजना। अन्ना फूड पैकेज योजना जो कि फाइव के जी अनाज शुरू किया गया था, इसे राजस्थान सरकार के द्वारा फूड पैकेज योजना के पात्रता लिस्ट यानी कि अब आपको यहाँ पे देने वाले हैं।
उसके बाद बात या योजना की करने वाले हैं, जो कि यहाँ पे वृद्धा पेंशन योजना बुजुर्गों को यानी कि 75 साल से जो कम थे उसको भी यहाँ पे दिया जाता था एक हज़ार रुपया और पंद्रह सौ रुपया, लेकिन अब उसको दिया जाएगा अट्ठारह सौ पचास रुपया सरकार के द्वारा दिया जाएगा। उसके बाद योजना की बात करते हैं गैस सिलेंडर योजना, यानी कि आपको बता दें इसका फॉर्म योजना का शुरू हो चुका है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2024, जो कि 31 जनवरी 2024 तक आप इसके लिए केवाईसी करा सकते हैं, जो कि सरकार के द्वारा एक साल में आपको 12 सिलेंडर सब्सिडी के तहत पे 450 रुपया में सरकार के द्वारा भजनलाल शर्मा के द्वारा दिया जाएगा। तो अभी तक आप लोग नहीं गए हैं तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत आप लोग जाके इसको केवाईसी करा लें, ताकि आप लोगों को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़े और सिर्फ 450 रुपया में गैस सिलेंडर प्राप्त कर सकें। तो नेक्स्ट योजना की बात करें तो पीएम किसान योजना में बढ़ोतरी कर दी गई है। पीएम किसान योजना में बढ़ोतरी कर दी गई है, यानी कि आपको बता दें पीएम आवास योजना किसान योजना के तहत सरकार के द्वारा छः हज़ार रुपया जो दिए जाते थे, अब उसमें बढ़ोतरी करके उसे बारह हज़ार रुपया कर दिया गया है, जो कि राजस्थान सरकार ने भजनलाल शर्मा ने यहाँ घोषणा कर दी गई है। अब किसानों को मिलेंगे छः हज़ार नहीं बल्कि बारह हज़ार रुपया दिया जाएगा। एक किस्त में दो हज़ार नहीं बल्कि चार हज़ार रुपया उसको दिए जाएंगे। ये सारा योजना आपको पूरी डिटेल में चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट में ज़रूर करें आपका कौन सी राय योजना छूट रही है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे कि भामाशाह योजना 2024 को शुरू कर दी गई, जो कि चिरंजीवी योजना स्वास्थ्य योजना जो कि राजस्थान में चल रहे थे, इस योजना को अब बंद कर दिया गया। यह योजना का आप किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में जाकर नहीं ले सकते। इस योजना का प्राइवेट हॉस्पिटल जो था उसको उसमें भी आप नहीं ले सकते हैं। यहाँ पे अब इस चिरंजीवी योजना को स्वास्थ्य योजना को बंद कर दिया गया। अब यहाँ पे भामाशाह योजना 2024 शुरू कर दी गई। इसका आपको आवेदन कैसे करना है, इसका लाभ कैसे लेना है, जो कि आपको बता दें पहले आपको गहलोत सरकार के द्वारा जो योजना चलाया गया था चिरंजीवी, इसको बंद करके उसके बाद भामाशाह योजना चलाया गया। इसमें हर परिवार, परिवार में एक आदमी को 25 लाख तक का लाभ दिया जाएगा स्वास्थ्य के लिए। तो आप अगर लाभ लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। जैसे ही कुछ अपडेट या जानकारी आता है तो आपको सबसे पहले जानकारी दी जाएगी। उसके बाद बात करते हैं मुख्यमंत्री आवास योजना शुरू, यानी कि मुख्यमंत्री आवास योजना का कहने का मतलब अगर आप भी पीएम आवास योजना का लाभ नहीं लिए, पीएम आवास योजना का लाभ नहीं लिए और आपके पास रहने के लिए घर नहीं है, तो आप अगर झोपड़ी में रह रहे हैं तो आपको भी सरकार के द्वारा यहाँ पे पक्के का मकान दिया जाएगा। यहाँ पे आपको पक्के का मकान सरकार के द्वारा दिया जाएगा, जिसमें कि आपको बता दें दो लाख की राशि, दो लाख की राशि यहाँ पे आपके खाते में पैसे को ट्रांसफ़र करेगी, जो कि मुख्यमंत्री आवास योजना आप ले सकते हैं। अगर आप भी अभी तक आवेदन नहीं किए हैं तो कैसे आवेदन करना है और कब से शुरू होने वाला है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। कुछ भी अपडेट आता है आपको सबसे पहले जानकारी दी जाएगी। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं कि जन आधार में बदलाव किए जाएंगे, यानी कि जन आधार में बदलाव किए जाएंगे। यानी कि आपको बता दें कि राजस्थान में सरकार के द्वारा जन आधार चलाया जा रहा था। पहले जो मुख्यमंत्री था यहाँ पे गहलोत सरकार, यहाँ पे इसका भी फोटो लगा था, इसमें कुछ बदलाव किया जाएगा, यानी कि आधार में कुछ बदलाव किया जाएगा। गहलोत सरकार की जगह यहाँ पे भजनलाल शर्मा का यहाँ पे फोटो लगेगा और भी इसमें बहुत सारी जो है कि उसमें बदलाव किया जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग जो है कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, कुछ भी बदलाव होता है तो आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट दिया जाएगा। इसलिए सिर्फ आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। मोबाइल जन आधार कार्ड, यानी कि आप लोग अगर इंतज़ार कर रहे हैं इसमें क्या बदलाव आने वाला है, जिसमें कि मोबाइल ऐप से, एस एस I D से, इंट्रा से कोई भी अपडेट आता है तो आपको सबसे पहले जानकारी दी जाएगी। उसके बाद बात करते हैं बेरोजगार भत्ता योजना। बेरोजगार भत्ता योजना या बेरोजगार राजस्थान भत्ता योजना के तहत 2022 में चलाया गया तो योजना था, जो कि बेरोजगारों को भत्ता के लिए उसे घर बैठे आवेदन करने के लिए पुरुषों को चार हज़ार रुपया दिया जाता है और महिलाओं को पैंतालीस सौ दिया जाता है। यानी कि आपको बता दें कि इसमें भी कई नियम, कुछ पात्रताएं, कुछ लागू किया गया है, इसमें भी कुछ बदलाव हुआ है। कोई भी बदलाव होता है, अगर आप भी बेरोजगार हैं तो आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं, जो कि पुरुष है तो चार हज़ार रुपया आपको दिया जाएगा और महिला को पता पैंतालीस सौ रुपये यहाँ पे सरकार के द्वारा दिया जाएगा। तो आप लोग सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। नेक्स्ट की बात करते तो अगला योजना यहाँ पे RajasthanlakhpatididiYojana 2024 ये शुरू हो चुका है, जो कि महिलाओं को बनाएंगे लखपति और सशक्तिकरण बनाने के लिए इस योजना को चलाया गया लखपति योजना, यानी कि महिलाओं को खुद पर निर्भर होने के लिए इस योजना को चलाया गया। अगर आप किसी भी काम को करना जानते हैं या सिलाई करना जानते हैं तो ट्रेनिंग के माध्यम से आपको इस योजना का लाभ ले सकते हैं, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं सरकार के द्वारा एक फ़ोटो को यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे इस योजना के दीदी लखपति योजना सरकार यहाँ पे, यहाँ पे जो भजनलाल शर्मा यहाँ दिया गया है, अब इस योजना को शुरू करने वाला है। तो इस योजना में लाभ आप कैसे लेंगे, किस तरह से आवेदन करना है और किस तरह से क्या करना है, ये जितने भी योजना आपको बताए सारा योजना यहाँ पे आपको 2024 जनवरी में शुरू होने वाला। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब रखें और जो भी अपडेट और जानकारी आएगा तो आपको सबसे पहले माध्यम से दिया जाएगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक हो, आप वहाँ पे ज्वाइन हो जाए ताकि कोई भी अपडेट आता आपको सबसे पहले जानकारी दिया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।